जो खबनों की देह तक जाए जहां लगातात मिछवे तीन दिनों से तीन बच्चों की मौत हो गई है जबकि अभी भी पांच बच्चे गंभी रूप से घाल है बताते चले कि बीते दिनों भदोही जिले के ग्यान पुठाना चेतर में स्कूली वैन में लगा गैस सिलेंडर फटने से वैन में बैठें बहुत सारे बच्चे गंभी रूप से घाल हो गए थे जिन में से घाल बच्चों को वाराण सी के बीच्चु ट्रॉमा सेंटर में रफर कर दिया गया था जिसमें से आठ के हालत कंभीर थी जिनका आईसियों में इलाज चल रहा था बीते गुरुवर और सुकुरवार को उनमें से दो बच्चों की मौत हो गई वही सनीदार को भी इलाज के दौरान पांच बड़ सी रानी मिश्टा के भी मिश्टी हो गई रानी मिश्टा घदोनी जिले की ज्यान पुट शेत्र की रहने वाली थी वहीं उसकी मत से परिजनों का रोरो कर पुरा हाल है पता दे कि अभी आईसियों में पाच बच्चे हैं जिनकी हालत गम पीर बताई जा रही है पैस यह स्कुल को भी बैस बहुत कर थे उनकी लाइसे नहीं और गारजीनों को भी पढ़ाया जा रहा है उल्टा सिधा पताया जा रहा है तो ऐसे कभी ना हो भभी स्में जो एसी घटना हुई यसे दुब्आरा किसी साथ नो इससे हमें गुजारी से कि ऐसे स्कूल ऐसे बस ऐसे को सब्सक्राइब लगाए जाए आपके भी कुछ परिवार के हैं हमारी भांजी है जो आज इस पार कर गें कल इस पार कर गें रानी मिस्टना थी तब कि स्कूल पर करवाई हो करना चाहता हूं चाहिए वह जो पहले चीज़ तो उसक इस से क्यों ऐसा किए कि यह लाइसंस पर इस तो पैसे लेकर इसकूल चलवा रहे हैं ऐसे सबाजी उनकी मानेता स्था अईसे जितने वी विद्धिया लुटारत की अगि बनारत क्या कि आल यूपिक मैं बात कर रहा हूं पूरे पैदेस की बात कर रहा हूं मैं थैकि ऑनलम में प्रखों में खटना हुई है मार्ती बेन में जिसमें बच्चें को बठा कर मार्ती वेन में लाए उन कैस इंडर से जो आग लगाई सर इसी से एक अटना हुआ है ऐसेट में पांच सब्सक्रपे पहले दिन due जिसमें तीन की टेट हो चुकी है दिसा यादव आईश यादव रानी मिस्रा अब कल डेट होगा सर अभी कितने बच्छी गंभी दो है सर बाकी की स्तिति ठीक है डाउक्टर लगे हैं पोछिस कर रहे हैं सर इसमें कोई कमी नहीं है अच्छे से कर रहा है क्या स्कूल को पर कोई करवाई हुई हां सर प्रबंदग भी पकड़ा गया ड्राइबर भी पकड़ा गया तो क्या समें प्रसंगलती मानते हैं कि ऐसे इसको इसको देखना चाहिए बिएस्टो ने जो इता आत माले जांच में डिएड़ सो बिद्याले भदोही जनपत का जी सर अब मांग क्या है मांग हमारे हैं कि मारे बच्चे ठीक हो जाएं यहीं मांग है सुनने में आ रहा है कि जितने बच्चे भी बच्चे हुए हैं और उनके परिजन इलास संतुष नावकों को पीजियाई ले जाना चाहिए तो तमाम लोग कहते हैं परिजन घबला गय लेकिन ऐसी बार नहीं टामा सेंटर में प्रसाशन प्रसाशन के तरफ से काफी मदद किया जा रहा है इसी को दीकत लिए तो गारी के मानक अनुसार जो सरकारी मानक है उसके अनुसार दिये होते तो आज इस्तिति हम लोगों को न देखने पर ती वारत की वाविस्वार्ट जो काम नहीं कर रहा रहा है कि अपने आप से निकलके चले जाएं अब अब क्या चाहरा है अख्य अच्छा बिवस्था हो न चेए अभी कोई विच्छ को बिवस्था इने किया गया इस प्यूसर के संख्यानि heated मेंन part से आघर किर्ठट में कर तो होसकता है तुछ नहीं मुझे नहीं वच्छे से सकते हैं में और भी बच्चे है बदोही जिले में हुए स्पूल वैंद और भेटना में मृत बच्चों की आत्मा की शांती के लिए बदोही जिले में हुए स्पूल वैंद और भेटना में मृत बच्चों की आत्मा की शांती के लिए वाराण से के सिंग द्वार पर नगरवासियों ने उनको गाव भी निस्ता धांजली अर्पत की इस दोरान नगरवासियों ने दो मिनिट का मौन रखकर मृत बच्चों की आत्मा के शांते के लिए इस्वर से प्रात्ना किया झाल